नमश्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है में से सी नोटस में तो हाजिर है हम लोग अपनी एक क्लास में जिसमें हम लोग हिंदी शाहित का भक्तिकाल डिसकसन करने वाले हैं है ना, बिंदुवार तरीके से, कुछ समराइस तरीके से हम लोग भक्तिकाल को पढ़ेंगे और समझेंगे और जानेंगे कि भक्तिकाल में क्या हुआ था कैसे हुआ था कौन से रचनाय थी कौन से कभी थे उन सभी पर डिसकस करने वाले हैं आज की वीडियो में ठीक है तो हवी लोग जितने लोग आ गए होंगे इस वीडियो पे तो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अपने दोस्तों काओ शेयर भी करेगा क्योंकि वीडियो आपको अच्छी ही लगने वाली है ऐसी मैं गैरेंटी दे शकता हूं क्योंकि वीडियो अच्छी ही होगी अगर आप हिंदी शाहित पढ़ने आये हैं तो ठीक है तो पूरी पीडियाफ है मतलब यह सौट नोट्स कह सकते हैं यह सौट नोट्स हम सभी ने जो बनाया है अगर आप पूरा प्राप्त करना चाहते हैं तो जो नीचे नंबर दिये रखा है ना इसी नंबर पे कॉंटेक्ट करके आप 99 रुपए में कितने रुपए में मात्री 99 र पैर में प्राप्त करिए ठीक है चले आतों बात करते हैं मेंलोग मिसмेट कौन चाहें तो आपको पता होगा कि सबसे पहले भकतिकाल तो भक्तिकाल कहां से आया और धं से-ट्श्च्ण से कौन लेकि आया तो रामानन्द ये कहा जाता है कि रामानन्द एसे गुरू थे जिन्होंने दक्षण से उत्तर में भक्ती को लेके आए ठीक है और इनके गुरू कौन थे रामानुजाचार ठीक है तो रामानुजाचार जो थे वो इनके गुरू थे और रामानुजाचार ने इनको क्या कहते हैं दिख्षा दी और उसके बाद इनों ने उत्तर में आया उत्तर में कि यह किया भक्ति का प्रशारण किया और इनके बहुत सारे धेरसारे शिष्ठ रहें जिनमें से 12 प्रमुख बात होती है जिनकी जिनमें से आपको पता होगा कि कबीर भी है ना रवीदास यानि रैदास भी हो जाते हैं तो ऐसे करके बहुत सारे इनके से शब़ी गए ठीक है तो फिलहाल हम लोग बात करते हैं इस धारा को कैसे विभाजित किया गया ठीक है तो हमेशा कभी कभी कोशिण पूछता है तो उसमें क्या होता है कि इसको दो भाग में डिवाइड किया गया था वो पहला था निर्गुण का विधारा और दूसर ठीक है तो ज्यानासरई और प्रेमासरई ठीक है या ज्यान मारगी या प्रेम मारगी ऐसे भी कहा जाता है और राम भक्ति साख्खा और कृष्ण भक्ति साख्खा ठीक है ऐसे कर दो फिर उसके बाद अब ज्यानासरई में ये होता है कि प्रमुख कभी कौन है कभी कभी प्रमुक कवी कौन है तो प्रमुक कवी हमारे कौन है कबीरदास है ना और प्रेमाश्री में सूफी इसको संतों में बात करेंगे तो सूफी संत की बात होती है ना यहां पी सूफी संत धारा हो जाती है ऐसा भी बोला जाता है इसको ठीक है और यह संत वाला तो सूफी में यह पर जैसी, जैसी का नाम आप लोग ने सुना होगा क्योंकि पदमावत एक बहुत ही विछ्षाथ रहना एक महा कावब वह हैं तो उसके विलिए आप लोगों ने जैसी का नाम जरूर सुना होगा ठीक है उन में से सबसे प्रमुख कौन है तुलसे दास है और कृष्ण भक्ती में सबसे प्रमुख या जिसका सबसे ज़्यादा दबदबार आ है वह सूर्दास का ठीक है इतनी चीजे आपको क्लियर हो गई होगी ठीक है अब आगे की बात करते हैं यहाँ पर भूला जारा है कि संत काविए संत कावि मतलब प्रेमाश्रई उसरी घ्यान आस्रई तो संत कविधहरा में जो कवी है कौन कबीर ये संबसे प्रमूख है संत काव Politik कविधारा का अर्थ क्या होता है संतो के द्वारा रचा गया काविभूọn का उसका अर्थ है निर्गुण कव्य द्वारा रचा गया काविभू निरुण में क्या होता है कि मतलब यह हैby जो जिस ब्रह्म के व्पासक है वो, कैसे है निर्गुण है ना तो निर्गुण ग्रम क्यों पासकते इसलिए अब प्रेमास्टरी में क्या है प्रेमास्टरी में सब क्या है निर्गुण में जो सूफी कभी हुए है इनकी रचना यहां पर देखी जाएंगी जिसको प्रेमकावत भी का जाता है ठीक है इसके जो प्रम है ना, क्या प्रश्नी पूछा जाता है, तो प्रश्नी ये पूछा जाता है, कि पहले सूफी कभी का नाम बताए, है ना, ऐसे कौन से कभी है, जो पहले सूफी कभी है, तो सरुमानने तरीके से मुल्ला दाउद, है ना, मुल्ला दाउद, ठिक, तो मुल्ला दाउद का नाम सर माननnelle तरीके से इनकी पहले नाम और मुल्ला दाऊद और चंदायन यह सूफी रचनाओं में पहली रचना माने जाती है इतनी चीज़े clear हो गई पिर राम भक्ति साखा में अगर बात करेंगे तो कभी तुलसी रास को जाना जाता है और इनका जो सबसे प्रमुख जो ग्रंथ है मा काव है वो है राम चरितमानस और उसमें भी बहुत सारे इसमियाप लिखे हुए हैं आप देख सकते हैं जाना कौन-कौन से काव एं यहां पर राम भक्ति काव में इसमें उन्हें और है कि तुलसी की ग्रमुखंध में राम लला नह्चू रामाज्या प्रश्ण, जानकी मंगल, राम चरितमानस, पार्वति मंगल, इसमें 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 बंदर detox का 67 को भडवली धह, भे शंद हम ज रखेगा और दोहा वली कविता वली वैराग्य संदीपिनी यह रचना किसकी है यह प्रमुग रचना है यह पूछी भी जाती है आपसे ठीक है यह है किसकी तुलसी दास जी की ठीक है और यहां पर कृष्ण भक्ति के लिए देख लेते हैं तो कृष्ण भक्ति में देखिए क्रिष्ण भक्ति का विधारा में प्रमुख कभी सूर्दास मने जाते हैं और इनकी जो भक्ति है वो साख्य भाव की है और सूर्दास है यह नोंने वातसल को अपना हतियार बनाया जैसे आपने भुटरन नंचरत है न तो यह जितने भी हैं वातसल समराट कहा जाता इनको और कृष्ण का विधारा में दूसरा इस्थान नंद दास का आता है, नंद दास को ब्रजभाषा का जड़िया कहा जाता है, ठीक है, जड़िया कहता है उनको, और कृष्ण वक्ति का विधारा में मीरा बाई का भी प्रमुकिस्थान है, मीरा बाई का ये कृष्ण की दिवान मुकुट जाके सिर्फ मोर मुकुट तो बक्तिकाल की प्रमुख कभी यहां पर लिखे हुए हैं आप देख सकते हैं आप लोग तो कुछ लोगों को हम आज यह बिसकस करते हैं मुझा आप लोग दास का अन्सात और मदुमांति मंझन की हैं मिघावति कुदबन की हैं इंपोर्टेंट है सब और चित्रावली उस्मान की हैं यह सब सूफी है किसकी है यह इस्वर दासकी है रूप मंजरी राश पंचा ध्याई नंद दासकी है पद्मावत अख्रावट आखरी कलाम यह जोम यह सब किसकी है जाईसी की है और यहां पे सुधामा चलिद जो है नरुतम दासकी नरसी जी का मायरा गीत गुविंद टीका देखो गीत गुविंद जैदेव की है ठीक है और गीत गुविंद पर टीका किस ने किया है मेरा बाई ने और हित 84 है हित हरीवंज है और सूरदास सूरसारावली साहित लहरी यह सब किसकी दचना है सूरदास जी की है ठीक है तो आज हम लोग इस नहीं कह सकते हैं कि संपोर्ड क्या कहते हैं सब कुछ इसमें आ गया है तो असा नहीं है लेकिन मस्तपूर्ड टीजिस जितने भी हैं वह यहां पर मौजूद है नहीं केड़े और हां कमप्प्लीट अगर चाते हैं तो आपको नीजी नंबर दी ही राको है ठीफ है और हमारा जो कोस होता है वह एपर एक अप्लिकेशन मजब मौजब है अप इस नंबर पर इस नंबर करके पूस्ट हों और और में झारबट कर सकते हैं और उसमें जो कूर्स होते हैं वह चाहेज यूपी टृट यूपीट सीट और प्लेटी पीजीट लरो में पर नबर करके पूछ सकते हैं कि courses का price क्या है क्या नहीं है और यह जो notes है जिसमें पूरी यादि आधिकाल से लेके आधुनिक काल तक सेम एकदम एकदम क्या कहते हैं मातपूर बिंदूं को लेते हुए सब कुछ detail में और short में आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 99 रुपीज में तो यह जो नंबर है उस पे आप WhatsApp कर सकते हैं और WhatsApp करके पूर सकते हैं कि मुझे 99 रुपे वाली कैसे मिलेगी या हिंदी साइट की जो पीड़ है वो कैसे मिलेगी और अगर कोर्स के लिए भी चाते होंगे तो भी इसी नंबर पर इंक्वारी कर सकते हैं तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहीं